सब्सक्राइब तो वाइब इंस्टिटूट और इंट्रनेशनल एजूकेशन्स अबाउट कम्प्यूटर्स एंद टेक्निकल्स हैं हलो स्टूडेंट्स हम दो चीजों के लिए पढ़ते हैं रहन सहन सीखने के लिए यानि कि लाइफ को शही से मेंटेन करने के लिए और दूसरा अपना फ्यूचर सेक्योर करने के लिए पढ़ाई से जुड़ने के बाद हम मैनर्स सीखी जाते हैं यानि कि लाइफ को मेंटेन करना सीखी जाते हैं भले ही हम सही से पढ़े या ना पढ़े तो मैनर्स को शीखने के लिए सही से पढ़ने के कोई आवशक्ता नहीं है अगर पढ़ाई में Class 1 से लेके 10 तक आप चुर गए हो तो ओलेटी आप जीने का तरीका सीखी लोगे क्योंकि मैनर्स शीखने के लिए पढ़ाई के महौल की आवशक्ता होती है जो हमें Schools, Colleges और Tutions में मिल जाते हैं भले ही आप वहाँ पढ़ो या ना पढ़ो लेकिन वहाँ पढ़ाई का महौल होता है इसके कारण हम Classes में Fail भी होते हैं फिर भी हम मैनर्स जरूर शीख जाते हैं बात कैसे करना चाहिए और किसी बातों को कैसे समझना चाहिए लेकिन ये जो दूसरा Option है Future Secure करने वाला यही Successful नहीं हो पाता है जब हम शही से नहीं पढ़ते हैं तब तो इसका Solution क्या है पहला Solution है कि आप लोगों की बात मानो कि आप शुरू से अच्छी तरह से पढ़ाई करो तब जाके आपका Future Secure हो जाएगा लेकिन ये बात सुनने में अच्छी लगती है ये Practical नहीं है क्योंकि जब भी ये बात आप किसी से सुनो के तो सब से पहले आपके दिमाग में बात आएंगी कि कई सारे बच्चों ने तो अच्छी तरह से पढ़ाई की क्या उनको जॉब हो गया या क्या उनका Life Secure हो गया तो ये जो बात आती है दिमाग में इससे हम थोड़े Frustrate हो जाते हैं और जो बात हम Recently सुने होते हैं कि हमें अच्छी तरह से पढ़ाई करनी चाहिए शुरू से लेके अन तक इसे हम इग्नोर कर देते हैं और अपनी Life common तरीके से जीते हैं अब दूसरा तरीका fully practical आप ध्यान से सुनियेगा आप किसी भी तरह 10th और 12th पास कर चुके हैं और फिर आप ऐसा सुन्च रहे हैं कि अगर मुझे future secure करना है तो मैं engineering या medical में admission किसी भी तरह से donation वगड़ा दे कर ले लेता हूँ तो ये गलती होंगी आपकी क्योंकि जब आपने 10 या 12 साल तक सही से पढ़ाई नहीं की तो engineering और medical में जुटने के बाद आप 4 साल या 3 साल या 2 साल और क्या पढ़ाई करोगे तो अगर आप बहुत कमजोर है पढ़ने में आपने शही से 12 तक पढ़ाई नहीं की है तो आगे कोई course करने की कोई भी आवशक्ता नहीं है लेकिन future को secure करने के लिए आप एक काम कर सकते हैं शमय बीतने दे सकते हैं क्योंकि जैसे जैसे शमय बीतेगा आप अपने life की problem के अनुशार आप अपने लायक किसी भी परकार का काम ठूंट होगे हो शकता है आप किसी shop में अपना job ठूंट लोगे या हो शकता है आप अपना private business को settle कर लोगे ये सबसे अच्छा solution था उन बच्चों के लिए जिन्होंने अच्छी तरह से पढ़ाई नहीं किया है और जिनको पढ़ने में मन नहीं लगता है भलहीं आप shop में job पकड़ो या private business settle करो आपको थोड़े शमय तक तिकत जरूर शहनी होंगी आपकी earning कम होंगी आपको life investment करने में financial problems वगड़ा आएंगी लेकिन कुछ शमय के लिए दो साल, चार साल या पाँच या छे साल उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा अब आप थ्यान से सुनिए मैं क्या कहने वाला हूँ ये वीडियो मैंने क्यों बनाया है जरा सुनिए ये जो चैनल है जहां से आप पढ़ाई करते हो वाइप इंस्टिट्यूट ये education की चैनल है यहां पढ़ाई होती है यहां सिर्फ मैं पढ़ाई से related ही आपको बाते बताता हूँ लेकिन पढ़ाई से related बाते बताने के बाद भी यहां गलत comments आते हैं ऐसा क्यूं होता है मुझे नहीं पता लेकिन मैं आपकी तरब से कुछ बात बोल ला हूँ जराब थ्यान से सुनिए हमें नहीं सोचना चाहिए किसी और के बाड़े में या किसी की profession या किसी भी चीज को नहीं देखना चाहिए उसे हमें क्या मतलब होनी चाहिए हमें थोड़ा चा अपनी बाड़े में सोचना चाहिए अगर हम अपनी बाड़े में सोचेंगे तो खुश रहेंगे और किसी भी चीज पे हमें गलत बोलने का मौका नहीं मिलेगा जिनको मैं समझाना चाहता था अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो वो समझ चुके होंगे थैंक यू